मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के अंदर किसी भी एडिशनल फीस की या फिर री रजिस्ट्रेशन की कोई ज़रूरत नहीं। ये कहना है jammu kashmir Ladakh High Court की जानिब से, उनकी तरफ से ये कहा गया है जब किसी मामले पर समाअत हो रही थी और इसी के पेश नज़र उनकी तरफ से ये कहा गया कि मोटर व्हीकल्स एक्ट 1988 का जो है उसके अंदर कोई भी री रजिस्ट्रेशन या फिर एडिशनल फीस गाड़ियों को लेकर है, यानी कि जो गाड़ियाँ बाहर की रियासतों से jammu kashmir के अंदर आती हैं और ख़ास करके री रजिस्ट्रेशन के नाम पे फ़ीस ली जाती है। यही मामला जब लद्दाख jammu kashmir लद्दाख High Court में पहुंचता है तो वहाँ पर ये जब बेंच इस केस की समाअत कर रहा था और इसमें बताया गया कि मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के अंदर किसी भी किस्म की री रजिस्ट्रेशन या फिर एडिशनल जो फीस है गाड़ियों को लेकर है वो इसका कोई भी सावधान नहीं है। आपको बताते चले ये मामला जो jammu kashmir लद्दाख High Court के अंदर था, जिसके अंदर ऑनरेबल जस्टिस जावेद इकबाल वानी की तरफ से ये बताया गया कि जो नौ परसेंट का जो टोकन टैक्स इम्पोज किया जाता है किसी भी गाड़ी पर जो कि बाहर से आ रही है, यानी कि बाहर की रियासत में से आकर jammu kashmir के अंदर आ रही है, और जब ये मामला पहुंचता है और एक मामला सामने आता है जिसमें उनकी तरफ से ये बताया कि एक गाड़ी हरियाणा से jammu kashmir आती है और उस पर नौ परसेंट टोकन टैक्स इम्पोज किया जाता है, यानी कि मोटर व्हीकल्स डिपार्टमेंट की जानिब से। और जब ये मामला पहुंचता है तो इस पर समाअत होती है उसकी जानिब से ऑनरेबल जस्टिस जावेद इकबाल वानी की तरफ से ये बताया गया कि जो नौ परसेंट इम्पोज किया गया है ये टोकन टैक्स है ये इलीगल है, यानी कि गैर कानूनी है और साथ में डिस्क्रिमिनेटरी बताया गया है। आपको बताते चले मामला सामने आता है जब पेटिशनर इशफाक अहमद तरम्बू जो कि श्रीनगर के रिहायशी है उनकी तरफ उन्होंने एक गाड़ी ली और जो कि गुड़गांव हरियाणा में रजिस्टर्ड थी। जब वो गाड़ी jammu kashmir के अंदर आती है और jammu kashmir के अंदर ये अक्टूबर 2023 का मामला है, तो उनकी तरफ से डिपार्टमेंट से कंसल्ट किया जाता है और जब लोकल अथॉरिटीज़ की तरफ से उन्हें बताया गया कि गाड़ी अगर यूटी के अंदर है तो 12 महीने तक वो चलनी चाहिए, यानी कि 12 से ज़ायद महीने तक वो चलेगी, तब जो है ये गाड़ी यहाँ पर रजिस्टर होगी। और ये कहा गया ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से कि नौ परसेंट जो टैक्स है वो आयद किया जाएगा गाड़ी की इस वैल्यू पर, जो कि तकरीबन चार लाख का ये तखमीना बताया जा रहा था। और ये एक कंडीशन बताई जा रही थी कि फिर उसके बाद न्यू रजिस्ट्रेशन मार्क मिलेगा। जब ये मामला उनकी तरफ से कौंसल के ज़रिए से ये मामला पहुंचता है jammu kashmir लद्दाख High Court के अंदर, वहां पर यह मामला अब ये समाअत के बाद सामने आया है कि मोटर व्हीकल्स एक्ट के अंदर ऐसी कोई भी फी जो है वो सपोर्ट नहीं की जा सकती। रिस्पोंडेंट्स ने जब इस टैक्स जो को डिफेंड किया, जो कि section three jammu kashmir motor motor vehicles taxation act 1957 का है, जहां पर उनकी तरफ से डिफेंड किया गया कि इस तरह का चार्ज लगाया जा सकता है।
आपको बताते चले, जस्टिस वानी की तरफ से ये बताया गया जो भी मोटर व्हीकल जो एक्ट है 1988 का, उसका रेलिवेंट सेक्शंस का हवाला दिया गया और ये पाया गया कि इस एक्ट के अंदर सिर्फ एक ही रजिस्ट्रेशन, यानी कि एक गाड़ी है उसकी एक ही रजिस्ट्रेशन होगी और वैलिड होगी, चाहे वो jammu kashmir में हो या फिर इंडिया के अंदर, यानी कि बाकी रियासतों के अंदर हो, यानी कि एक ही कानून होगा और वो jammu kashmir में भी होगा, वो रियासत बाकी रियासतों में भी होगा। तो जस्ट ऑनरेबल जस्टिस वानी की तरफ से जो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 का है उसके रेलिवेंट सेक्शंस का हवाला देते हुए कहा गया कि इस एक्ट के अंदर सिर्फ एक बार की रजिस्ट्रेशन जो है वो रिक्वायर है एक गाड़ी के लिए, जो कि वैलिड होगी, यानी कि जो वैलिड रहेगी थ्रू आउट इंडिया, चाहे वो jammu kashmir में हो या फिर jammu kashmir की दिगर रियासतों की बात की जाए वहां पर हो। इस एक्ट के अंदर उनकी तरफ से यह भी कहा गया है कि इस एक्ट के अंदर कोई भी री रजिस्ट्रेशन की बात नहीं है या फिर एडिशनल फीस के बारे में नहीं है, यानी कि इजाफी फीस देने की इसमें कोई वो सावधान नहीं है। जब एक गाड़ी को मूव किया जाता है, यानी एक गाड़ी अगर बाहर की रियासत से jammu kashmir आती है तो इस मामले में री रजिस्ट्रेशन नाम का कोई सावधान नहीं है और ना ही एडिशनल फीस का रिक्वायरमेंट है। ये कहा गया है ऑनरेबल जस्टिस वानी की तरफ से। उनकी तरफ से ये कहा गया कि इस तरह की प्रोविजन जो है वो नहीं है। कोर्ट की तरफ से ये भी क्लियर किया गया है कि जेके मोटर व्हीकल टैक्सेशन एक्ट जो 1957 का है वो अफेक्ट नहीं करता है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को, यानी एक गाड़ी है उसके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को टैक्सेशन अफेक्ट नहीं करता है जो एक्ट है 1957 का। और साथ में ये भी बताया गया कि उनकी तरफ से एक डिसीजन, जो पहला बेंच का डिसीजन था, उन्हें अपहेल्ड किया गया। और ये बताते चले आपको कि कोर्ट की तरफ से पेटिशनर के फेवर में ये रूलिंग दी गई और जो अथॉरिटीज़ हैं, यानी कि जो डिपार्टमेंट कंसर्न है, उनको हिदायतनामा जारी किया गया है कि नया रजिस्ट्रेशन मार्क जारी किया जाए और जो 9% का टोकन टैक्स इम्पोज किया जाता है किसी भी गाड़ी को जो कि बाहर की रियासत से jammu kashmir में लाई जाती है, वो उसे इलीगल करार दिया गया है और डिस्क्रिमिनेटरी डिक्लेयर किया गया है। और अथॉरिटीज़ को ये कहा गया है कि अगर इस तरह का फंड आपको रिफंड करना है या रिफंड चाहिए, अगर आप रिफंड चाहते हैं तो आपको सीक करना होगा हरियाणा रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, यानी कि जहां से गाड़ी आई वहां उस अथॉरिटी से आप रिफंड सीक कर सकते हो। यह ये High court का कहना है। तो आपको बताते चले यह मामला जो है ये सभी देखने वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सब लोगों के पास आज मैक्सिमम लोगों के पास गाड़ियां होती है और गाड़ियां ज़्यादातर अगर बात की जाए तो दिल्ली से लाई जाती हैं, हरियाणा से लाई जाती है, मुंबई से लाई जाती है या फिर मुल्क के हिंदुस्तान के इलाके इलाके से लाई जाती है। और जब वो गाड़ियाँ यहाँ पर पहुँचती है, यानी कि jammu kashmir के अंदर पहुँचती है और इस यूनियन टेरिटरी के अंदर ये पहले से मामला संगीन होता गया है। और जब एक मामला इसी तरह का जो है अशफाक अहमद तराम्बू जो कि एक श्रीनगर के एक रिहायशी है, उनकी तरफ से एक गाड़ी लाई जाती है और जो कि हरियाणा में रजिस्टर थी, यानी कि गुड़गांव हरियाणा के अंदर रजिस्टर थी। जब वो jammu kashmir में लाई जाती है, अक्टूबर 2023 का यह मामला था, उसके बाद यहाँ पर वो कंसल्ट करते हैं अथॉरिटीज़ की तरफ, तो अथॉरिटीज़ की तरफ से कहा गया कि आपको नया रजिस्ट्रेशन मार्क तब मिलेगा जब आपकी गाड़ी 12 महीने से ज़्यादा चली होगी यहाँ पर। और साथ में ये बताया गया आपको नौ परसेंट जो है वो टोकन टैक्स देना होगा, यानी इम्पोज किया गया। और उसके बाद ये मामला jammu kashmir लद्दाख High Court पहुंचता है और जहां पर जस्टिस जावेद इकबाल वानी ऑनरेबल जस्टिस की तरफ से ये बताया गया कि इस तरह का कोई भी जो एक्ट है, यानी कि एक्ट में इस तरह का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है और एक ही बार की रिक्वायरमेंट है, चाहे वो री रजिस्ट्रेशन के हवाले से, और कोई भी एडिशनल फीस की रिक्वायरमेंट नहीं है। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि जो नौ परसेंट टोकन टैक्स इम्पोज किया गया है गाड़ी पर जो कि हरियाणा से jammu kashmir आई है, वो कि वो से जो है इलीगल करार दिया, यानी कि गैर कानूनी करार दिया गया और डिस्क्रिमिनेटरी करार दिया है। और आपको बताते चलें, जब ये मामला पहुंचता और उनकी तरफ से ये भी कहा गया, ऑनरेबल कोर्ट की तरफ से ये भी कहा गया है कि ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को कहा गया, हिदायतनामा जारी किया गया कि वो नया मार्क जो है वो इशू करे, यानी कि नया मार्क jammu kashmir में जो गाड़ी आती है उसका नया मार्क इशू करे, रजिस्ट्रेशन मार्क वो इशू करें और बिना किसी चार्ज के। अगर उन्हें चार्ज ही सीक करना है तो वो बाहर की अथॉरिटी से जहां से गाड़ी आई है वहां की अथॉरिटी से आप रिफंड के लिए सीक कर सकते हो। उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि मोटर व्हीकल्स एक्ट 1988 के अंदर, इस एक्ट के अंदर कोई भी ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ एक बार की रिक्वायरमेंट है एक गाड़ी के लिए, चाहे वो jammu kashmir में हो चाहे वो बाहर हो, एक ही बार गाड़ी की रिक्वायरमेंट होती है रजिस्ट्रेशन की और उसके बाद वो वैलिड रहती है थ्रू आउट इंडिया, यानी कि वो jammu kashmir में भी वैलिड रहेगी और वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही ये कहा गया, ये कहना है जस्टिस वानी जी का। उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि ऐसा कोई भी इसमें प्रोविजन नहीं है और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप री रजिस्टर करें या फिर एडिशनल फीस दें आपकी गाड़ी को अगर बाकी स्टेट से jammu kashmir में लाया जाता है। ऐसा कोई भी प्रोविजन या ऐसा कोई भी सावधान नहीं है या ऐसा कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप वहां पर री रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो एडिशनल फीस दो या फिर नाइन परसेंट का जो टोकन टैक्स इंपोज किया गया था। और कोर्ट की जानिब से ये भी मामले को साफ कर दिया गया, यानी कि क्लैरिफिकेशन इशू कर दिया गया है कि जेके मोटर जो व्हीकल टैक्सेशन एक्ट 1957 का है वो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को इफेक्ट नहीं करता है। यानी कि एक गाड़ी अगर आ जाती है jammu kashmir में आ जाती है बाहर से, तो जो यहाँ पर री रजिस्ट्रेशन होगी तो उस पर टैक्सेशन इफेक्ट, टैक्सेशन जो एक्ट का है 1957 का है उसका कोई भी असर नहीं पड़ता है। और उनकी तरफ से जो प्रीवियस बेंच का डिवीजन था, अगर बात की जाए तो Zahoor Ahmad Bhat versus government of Jammu Kashmir के मामले के बीच ये जो डिसीजन था उसको अपहेल्ड किया गया और इसके साथ बताया गया कि लाइफ टाइम टैक्स जो है could not be levied based on the vehicle's presumed extended stay in the UT। तो ये मामला है और High court की जानिब से क्लियर कह दिया गया है कि अगर कोई गाड़ी jammu kashmir में आती है बाहर से, यानी कि ये मामला जो हरियाणा से गाड़ी आके jammu kashmir आई और मोटर व्हीकल एक्ट की तरफ से कहा गया कि आपको नाइन परसेंट जो टैक्स देना होगा जो इम्पोज किया गया था गाड़ी पर, और गाड़ी की जो कास्ट लगाई गई थी वो चार लाख के करीब बताई गई है और इस पर नौ परसेंट का जो टोकन टैक्स इम्पोज किया गया था। जब ये मामला jammu kashmir लद्दाख High court पहुंचता है और वहां पर इस मामले पर सुनवाई होती है और हेयरिंग के बाद जो ऑनरेबल जस्टिस इकबाल वानी की तरफ से ये बताया गया कि जो ये नौ परसेंट का टैक्स इम्पोज किया गया है गाड़ी पर जो कि हरियाणा से jammu kashmir लाई गई, वो कि टोटल वो इलीगल है, यानी कि गैर कानूनी है और साथ में डिस्क्रिमिनेटरी बताया गया है। तो एक बड़ी खबर है, खास करके आज सब लोगों के पास गाड़ियां हैं और ये खबर जो है इंतहाई अहमियत की हामिल है कि इस तरह का अगर मामला होता है, यानी कि बाहर से गाड़ी आती है jammu kashmir में लाई जाती है और उसके बाद अगर इस तरह का जो एक्ट है उसके लिए बहुत ज़रूरी था और ये खबर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि jammu kashmir लद्दाख High Court की जानिब से एक क्लैरिफिकेशन भी सामने आई है और जो शक व शुबहात थे इस मामले को लेकर, मोटर व्हीकल्स एक्ट की बात हो या फिर jammu kashmir जो व्हीकल्स टैक्सेशन एक्ट 1957 का है उसके बारे में अगर शक व शुबहात थे वो इस खबर से वो दूर हो गए कि jammu kashmir High Court की जानिब, लद्दाख High Court की जानिब से ये बताया गया कि मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के अंदर अगर कोई गाड़ी बाहर की रियासत से jammu kashmir लाई जाती है तो उसके अंदर किसी भी किस्म का री रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं होगा और ना ही भी कोई एडिशनल फीस होगा, यानी कि जो नाइन परसेंट का टैक्स, टोकन टैक्स इंपोज किया गया किसी भी गाड़ी पर इंपोज किया जाता है वो जो है इलीगल करार दिया गया और डिस्क्रिमिनेटरी करार दिया गया है।